सदो सर फिलाल आज के बादार पर नज़र डालें अगर तो कैसा दिखना है सर आज का ये जो पहले साल का पहला जो ड्रेड है पहला डे है और बहुत सारे लोग उसको बहुत सीरियसली देखते हैं कि कहीं उसके अंदर में कुछ नुक्सान नहीं होना चाहिए या पाइदा हो नहीं की पहला दिन कैसा हो लेकिन पूरा कहलें कि अगर टेस्ट मैस की तरह को पूरा टेस्ट मैस कैसा हो कि यह वह ज्यादा नगेंकि दो फो लोग यह अग्याओर यह तो बाजूर उसके एक चीज एलेक्स जी बहुत ही इंपॉर्टन्ट है देखना कि मार्केट जो है वो कहीं न कहीं अपने आल टाइम हाई के आसपास ही ट्रेड हो रहा है जाता है कोशिश कर रहा है उसके उपर निकलने की लेकिन फिर फिसलता है और लेकिन उपरी इस तरह पे बराबर बना हुआ है रेजिस्टेंस के पास बना हुआ है और बराबर रेजिस्टेंस के पास बना होने का मतलब है कि कहीं न कहीं मांकेट सायर वो स्ट्रेंथ गेन कर सकता है जहां सकी यहां से एक बड़ी तेजी आ सकती है क्योंकि आप ध्यान दो एलग जी जब भी हम लोग कहने कि किसी भी तरह का strength अपनी body में develop करते हैं तो वो एक तरह का अगर आप जिमी में जाओ तो एक तरह की resistance को बराबर आप करते हो और देखोगे कि after certain period of time आपने एक strength आपने defy नहीं कर रहा है gravity की तरफ ज़्यादा नहीं जाकर उपर की तरफ बराबर उचलता है और इसी को हम resilience कहते हैं और जहां भी resilience होते हैं definitely underlying या पर जो लोग थोड़ी दूर तक देख रहे होते हैं साइद उनकी buying आ जाती है तो market जो है साइद जो है उसी तरफ इसारा कर रहा है कि यहां से भी उपर जा सकते हैं जो important resistance के level होंगे क्योंकि अगर आप options को बराबर देखें 18200 इस वीक के जो options हैं वहां पर बहुत बड़ा open interest खड़ा है और उसका break even मुझे लगता है कि 18270 के आसपास है उसके उपर अगर निकल जाता है तो फिर से इसमें तेजी होगी है market में although overseas markets आरे बंध है most of the markets are close today क्योंकि ने साल के उपलक्ष में और हमारे market खुला है तो कहीं नहीं थोड़ा दिख रहा है और market साइद यहां से बढ़ सकता है और ज्यादा तेजी आए कि 18270 के उपर अगर ट्रेड होने लग जाता है तो मुझे लग रहा है कि वह ट्रिगर पॉइंट होगा जहां सकेगी और सौट कवरिंग आना चालू हो सकती है तो यह कुछ एक चीज है कॉंट से पर नजा रहे हैं सब्सक्राइब कर देख लिए और किस तरी के डव्यू बन था हूं कर देख लिए अगर देखें तो बहुत जादा है बनस्पत अगर आप जो है विजए विजवित जो रिलेटिव कॉम्परेटिव स्ट्रेंथ होता है दोनों इंडेक्स में जादा है उसके बहुत सारे रीजेन है क्योंकि बैंकिंग के रिजल्ट को अगर आप देख लें कि लाश्ट के दो तीन कौर्टर में जिस तरह के रिजल्ट रहे हैं काफी उत्सावर्दक हैं रिजल्ट और लोन ग्रोथ काफी अच्छी है आने वाले दिनों में भी ऐसा दिख रहा है कि इस साल भी लोन गोत उनकी अच्छी रहेगी और इस सारे चीज़ के मतलब एकॉनमी में कुछ चीज़ें जो अच्छा कर रही होंगे उसका पूरा बेन अच्छा कर रहे हैं जो कि अच्छा कर रहे हैं जो कि अच्छली मरतवा हुआ था लेकिन इस बार एक चीज़ है कि एससे जहां पर हम लेंड कर रहे हैं या वो बेटर पोजिशन हैं अपने बैलेंस सीट के लिहां से बैंक मुझे लग रहा है कि इसी लिए आपको दिख रहा कि बैंक में काफी अच्छी पोजिशन से और मुझे यहां पर जो दिख रहा है कि अगर आप बैंक निफ्टी में देख लें कि 43-500 के उपर अगर चल जाता है बैंक निफ्टी तो इसमें एक अच्छा ट्रिगर हो सकता है जैसा कि इसके चार्ट इंडिकेट कर रहे हैं और वहीं पर अगर मैं इनके ऑप्शन्स को अगर देखता हो तो मुझे लग रहा है कि जिस्ट एमोमेंट अगर देख लें तो बैंक निफ्टी में बहुत जादा पुट राइटिंग है जैसे कि हमने निफ्टी में जो पुट राइटिंग और कॉल राइटिंग के बीच जो डिफरेंस है यहां पर अगर देखेंगे तो आज 3300, 342 100, 341 100 इस पे जो पुट राइटिंग है पंदरे लाग, सतरी लाग, तेरे लाग के करीब है और कॉल में अगर राइटिंग देख लेंगे तो फाच लाग, साथ लाग, तीन लाग है तो जो डिफरेंस बेटून देख बट्रेंस ह बैंक निफ्टी में कि यह ज़्यादा तेज होगा इस ऐसा इंडिकेशन मल रहे हैं तो इंपैक साथ बैंक निफ्टी पे ज़्यादा हो ज्यादा तेज से बढ़े तो ध्यान रखें तिरा लिए इस पांच सो जिसा मैंने बताएगी कावे इंपॉर्टेंट लेवल हो जाएं दिन किस तरीके से वजार पर नजर है कहीं न कहीं कि उसी से साल भर का भी इशारत बहुत मिली सकता है लेकर उसकी इंपॉर्टेंट कुछ खास नहीं है आज के दिन की जिस तरीके से इन पर्टिकलर जो संदो सर बता रहे थे तुको कि वहले एक साइक्यलोजिकल चीज़ें संदो सर्थ इस समय स्टॉक स्पेसिक कोई स्ट्रेटिजी बन रही है कि आज जब हम पहली दिन ट्रेड कर रहे हैं आज हमको दिख रहा कि काफी ज़्यादा बढ़त में आनिया वाली है पहला जैसा मैंने पहले भी आप से बात पहिए कि में साइब जो दिन थे कि जो चीन से बेटर होने चाहिए और जैसे कि कि चाइना से जो यह जा रहे हो रहा है तो मुझे लगरा कि में अच्छा रुज़ान होना चाहिए और में फेरेस मितल और और नॉन फेरस में नॉन आउन तो आपने देखना चाहिए कि उस जगह जो स्पेस है वो काफी हैपनिंग है वहाँ पर बहुत सारी कंपनियां जो की काफी अच्छे प्राइस करेक्शन हुए है डॉलर के और कलेक्ट नहीं हुआ है और डॉलर में भी अगर करेक्शन आ जाता है तो मुझे लगदा की और गैश मार्केटिंग कंपनी या सिटी गैस डिस्टिबूशन कंपनी हैं वो काफी अच्छा कर सकती हैं दूसरा जो है मुझे लगदा की चुनिंदा आई-टी सेर्ज जहां पर की काफी मार पड़ी है वहां पर उस स्पेस में भी देखा जा सकता है यह तमाम कंपनीया है और इंफ्रास्ट्रक्शर स्पेस भी आपको देखना चाहिए कि गौर्मेंट के काफी बड़े फोकस हैं इंफ्रास्ट्रक्शर पर लॉजिस्टिक स्पेस में जो कंपनीयां कर रही हैं अच्छा उन पर आपको ध्यान रखना चाहिए यह व्यू ओवरॉल माजार पर बी और किंशेयर्स पर किंसेक्टर्स पर है नजर वह भी बता दिया है संतुर्स सन्या